हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, आईआईटी की तरफ से ज़बरदस्त वैकेंसी लेकर आ चुका हूं। इसमें दोस्तों 31 पदों पर नर्सिंग की वैकेंसी आ चुकी है, जूनियर टेक्नीशियन की वैकेंसी आ चुकी है, जूनियर इंजीनियर, इसके अलावा फिजियोथेरेपिस्ट और भी बहुत सारी पोजीशन पर परमानेंट सरकारी भर्ती आ चुकी है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो बिल्कुल आईआईटी नर्स भर्ती 2024 दोस्तों आईआईटी की तरफ से 31 पदों पर शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। ऑनलाइन जो है आप लोगों का 4 से 5 दिनों के अंदर शुरू हो जाएगा और आप लोग जो है 10 दिसंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अलग अलग न्यूज़पेपर में और एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जो है आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है। आईआईटी हैदराबाद से जो है यह सरकारी भर्ती निकाली गई है। यहाँ पे देखो कि नर्सिंग की भी काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, टेक्नीशियन की वैकेंसी है, फिजियो की वैकेंसी है, जेई की वैकेंसी है और भी बहुत सारे ऑफिसर लेवल की वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं। सबसे पहले आईआईटी हैदराबाद से जो नोटिस निकाली गई है उस नोटिस को दिखाएंगे, फिर आपको लेके चलेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे अलग अलग न्यूज़पेपर में और एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जो है यहाँ पे देखिए ग्रुप ए की वैकेंसी निकाली गई है, group A non teaching position पर वैकेंसी निकाली गई है, group B non teaching non teaching position पर वैकेंसी निकाली गई है और group C non teaching position पर वैकेंसी निकाली गई है। यानी कि दोस्तों group A, group B, group C की वैकेंसी निकाली गई है और 31 पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। 10 दिसंबर शाम को 5 बजे तक फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। आईआईटी हैदराबाद से वैकेंसी निकाली गई है। आप लोग जाओगे आईआईटी हैदराबाद की वेबसाइट पर, दिवाली तक जो है आपको विज्ञापन मिल जाएगी। आप लोग सबसे पहले ऊपर देखिए, Indian Institute of Technology Hyderabad, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान हैदराबाद का नोटिफिकेशन है। डेट मेंशन है 19 अक्टूबर 2024। एडीवीटी नंबर है I I T H oblique twenty twenty four oblique N F oblique sixteen. और यहाँ पर देखिए recruitment notification for non teaching position, non teaching position group A, group B, group C की वैकेंसी आ चुकी है। बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी है, क्योंकि यहाँ पे देखिए बोला गया है रेगुलर बेसिस पर ये वैकेंसी निकाली गई है और पूरे भारत से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। जॉब लोकेशन आप लोगों का आईआईटी हैदराबाद होने वाला है।
दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी होती है आईआईटी से, क्योंकि आईआईटी जो है बहुत ही ज़बरदस्त है। जैसे कि इंजीनियरिंग का सबसे बड़ा संस्थान है आईआईटी, मेडिकल का सबसे बड़ा संस्थान है नीट। तो नीट और आईआईटी से जो भी वैकेंसी निकाली जाती है, नीट मीन्स जो नीट से जो एम्स होते हैं और भी बहुत सारे जो टॉप लेवल के मेडिकल कॉलेज होते हैं वहाँ पे वैकेंसी अच्छी होती है। और आईआईटी जो है इंजीनियरिंग का सबसे बड़ा संस्थान है, तो यहाँ से जो वैकेंसी आती है ज़बरदस्त वैकेंसी होती है। और आप जो है आईआईटी में नर्स बनोगे, आईआईटी में आप इंजीनियर बनोगे, जो कि ज़बरदस्त संभावनाएं हैं कि आपके पास इससे अच्छा मौका आपको फिर नहीं मिलेगा। सबसे पहले देखिए सुपरिटेंडिंग इंजीनियर की वैकेंसी है, मैक्सिमम अपर एज लिमिट जो है फिफ्टी ईयर्स है, एक ही वैकेंसी है। यूआर कैटेगरी में पीएल थर्टीन के तहत ज़बरदस्त सैलरी मिलेगी। पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर पीआरओ की जो है एक वैकेंसी है, यूआर कैटेगरी में है। यूआर कैटेगरी में जो वैकेंसी है इसमें ऑल कैटेगरी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। पीएल टेन के तहत आपको सैलरी मिलेगी। पीआरओ में जो है upper age limit thirty sorry forty five years है। चलिए group B non teaching positions यहाँ पे देखते हैं, जिसमें technical superintendent computer science and engineering की जो है वन वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है। मैक्सिमम की बात करते हैं तो अपर एज लिमिट फोर्टी ईयर्स है। पीएल एट के तहत आपको सैलरी मिलेगी। Pay level PL means pay level आपकी एट रहने वाली है। जूनियर साइकोलॉजिकल काउंसलर की यहाँ पे मेल के लिए वैकेंसी है, पीएल एट के तहत सैलरी मिलेगी, एक ही वैकेंसी है और ये ओबीसी के लिए है। अपर एज लिमिट फोर्टी ईयर्स है। एंड नीचे आइए और यहाँ पे देखिए एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की यहाँ पे टोटल थ्री वैकेंसी है। पीएल सिक्स के तहत सैलरी मिलेगी, upper age limit thirty five years है। फिजियोथेरेपिस्ट मेल के लिए जो है one vacancy यूआर कैटेगरी में है, maximum age criteria thirty five years है। पीएल सिक्स के तहत आपको सैलरी मिलेगी। और नर्स की यहाँ पे वैकेंसी है, staff nurse की यहाँ पे वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों लोगों की वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों नर्सिंग के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो आईआईटी नर्स की यहाँ पे टोटल फोर वैकेंसी है, जिसमें से एक वैकेंसी की अगर हम बात करते हैं तो आपकी जो है ओबीसी के लिए है और फोर वैकेंसी यूआर कैटेगरी के लिए है, टोटल फाइव वैकेंसी है। तो आईआईटी हैदराबाद नर्स की यहाँ पे टोटल पाँच वैकेंसी है, पाँच में से एक वैकेंसी ओबीसी के लिए, चार वैकेंसी यूआर कैटेगरी के लिए है। एंड यहाँ पे देखिए junior technical superintendent computer science and engineering में जो है वन वैकेंसी है, इसका upper age limit thirty five years है। पीएल सिक्स जो है आपको सैलरी मिलेगी, अपर एज लिमिट, इसके अलावा एज में आपको छूट मिलेगी। अभी देखिए जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की यहाँ पे टोटल दो वैकेंसी है और thirty five years upper age limit है। इसके अलावा ओबीसी वालों को सभी एज सभी पोजीशन में जो है तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी एसटी वालों को जो है पाँच वर्ष की छूट यहाँ पे दी जाएगी। Group C non teaching position पर वैकेंसी निकाली गई है। इसमें जूनियर टेक्नीशियन की जो है वैकेंसी है, उससे पहले अकाउंटेंट की यहाँ पे दो वैकेंसी है। इसके बाद जूनियर टेक्नीशियन की जो है आप लोग देखोगे तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है।
इसमें सब्जेक्ट है आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई की यहाँ पे एक वैकेंसी है, बायोटेक्नोलॉजी की एक वैकेंसी है, सेंट्रल वर्कशॉप की यहाँ पे दो वैकेंसी है, केमिस्ट्री की यहाँ पे वन वैकेंसी है, केमिकल इंजीनियरिंग की यहाँ पे दो वैकेंसी, कंप्यूटर सेंटर की यहाँ पे दो वैकेंसी है। इस तरीके से वैकेंसी यहाँ पे जूनियर टेक्नीशियन के लिए निकाली गई है, चेकआउट कर लो। अब देखिए जो भी आपके वैकेंसीज की जो डाटा है और जो आपके सर्टिफिकेट हैं, जैसे OBC certificate, caste certificate, EWS certificate, एक अप्रैल 2025 के यहाँ पे डेट तो मेंशन है, लेकिन अगर बात करते हैं तो एक अप्रैल 2024 के बाद का बना होना चाहिए। एक अप्रैल 2024 के बाद का ही बना होना चाहिए ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट मान्य होंगे। बाकी जो वैकेंसीज है, वैकेंसी का जो डाटा है एक अप्रैल 2025 तक का ही रखा गया है। बाकी ऑनलाइन मोड में आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। ऑनलाइन जो है बहुत ही जल्द शुरू हो जाएगा। जैसे ऑनलाइन शुरू होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। 10 दिसंबर शाम को 5 बजे तक फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। चलिए आईआईटी हैदराबाद की वेबसाइट पर वहाँ पे ही आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आईआईटी हैदराबाद की वेबसाइट है, ऊपर चेकआउट कर सकते हो आईआईटी हैदराबाद स्टाफ रिक्रूटमेंट। और यहाँ पे देखिए आप लोग जो है डिटेल में नोटिफिकेशन देख पाएंगे और यहाँ पे 10 दिसंबर शाम को 5 बजे तक फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। तो जो क्लिक here है इस पर क्लिक करोगे फुल नोटिफिकेशन मिल जाएगी। 19 अक्टूबर को जो है आपका फुल नोटिफिकेशन निकाला गया है, फुल नोटिफिकेशन भी आ चुका है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो। 23 अक्टूबर से ऑनलाइन शुरू हो चुका है, आप लोग 10 दिसंबर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। नीचे देखिएगा तो क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो वैसे हम बात करेंगे अभी नर्स के लिए क्वालिफिकेशन देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए नर्स के लिए टोटल पाँच वैकेंसी है और नर्स में जो है बीएससी नर्सिंग, इसके अलावा तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए तभी आप लोग फॉर्म भर सकते हो। और अगर आपने जीएनएम का रखा है और आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। बाकी क्वालिफिकेशंस आप लोग देख लेना। चलिए जूनियर टेक्नीशियन के लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पे देख लेते हैं। जूनियर टेक्नीशियन में जो है बी बी टेक वाले फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो जो जूनियर टेक्नीशियन की वैकेंसी इसमें bachelor degree, B B B S C, B tech, B C A, ये सभी लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बाकी फुल नोटिफिकेशन आ चुका है, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन है, फुल नोटिफिकेशन आ चुका है। और बीएससी नर्सिंग के पास तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, जीएनएम के पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग आईआईटी हैदराबाद के लिए फॉर्म भर सकते हो। पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाला है। इसके अलावा जो एस सी एस टी हैं और जो ई डब्ल्यू एस हैं उनके लिए ऑनलाइन बिल्कुल फ्री है, साथ ही जो महिला हैं उनके लिए भी ऑनलाइन फ्री है। बाकी ओबीसी के लिए और यूआर कैटेगरी के लिए यहाँ पे ओबीसी ई डब्ल्यू ओबीसी और यूआर कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस। बाकी जो ऑल कैटेगरी महिला हैं और जो एस सी एस टी हैं और जो ई डब्ल्यू एस हैं उनके लिए ऑनलाइन बिल्कुल फ्री है। तो फॉर्म भरिएगा, यहाँ पे अप्लाई here का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके। धन्यवाद।